भाई, तुम कहाँ चले गए? ये कहानी है विकास की, जो अपनी बुरी परिस्थितियों और कठिनाइयों के बावजूद कभी हार नहीं माना। वो कहते हैं ना कि इंसान की परिस्थिति ही उसकी ज़िंदगी का सफ़र तय करती है। कुछ ऐसा ही विकास के साथ भी हुआ। विकास उत्तर प्रदेश के एक गांव का रहने वाला था। विकास के जीवन में उसके माता-पिता, एक बड़ा भाई और छोटी बहन थे। पिता घर का खर्च संभालने के लिए गार्ड की नौकरी करते थे। बड़ा भाई इलेक्ट्रीशियन था जो दिल्ली में रहकर काम करता था। उसने अपने भाई बहन को पढ़ाने के लिए अभी तक शादी नहीं की थी। विकास और उसकी बहन पढ़ाई करने के लिए अपने बड़े भाई के साथ दिल्ली में ही रहते थे। विकास अभी ग्रेजुएशन के लास्ट ईयर में था और उसकी बहन ग्रेजुएशन के फर्स्ट ईयर में। एक दिन विकास का बड़ा भाई जब काम करके घर वापस आ रहा था, रास्ते में एक बाइक पर तीन लड़के सवार थे और वो काफ़ी रफ्तार में थे। वो विकास के बड़े भाई की बाइक को टक्कर मार के भाग जाते हैं। विकास का भाई रोड पर गिर जाता है और हेलमेट नहीं लगाने के कारण उसके सिर में चोट लग जाती है, जिससे उसके नाक व कान से खून निकलने लगता है। वहाँ कुछ लोग विकास के बड़े भाई को अस्पताल ले जाते हैं, लेकिन रास्ते में ही उनकी मौत हो जाती है। विकास के बड़े भाई की मौत से पूरे घर में मातम छा गया। विकास के माँ पिता का रो रो कर बुरा हाल हो गया। ऐसी स्थिति में विकास भी पूरी तरह से टूट चुका था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो करे तो क्या करे। लगभग एक महीने तक विकास और उसकी छोटी बहन अपने माता पिता के साथ ही रहे। इस दौरान उनकी पढ़ाई भी नहीं हो पा रही थी, लेकिन विकास अपने भाई की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए फिर से दिल्ली आ गया और वहाँ पर एक मॉल में काम करने लगा। एक महीना काम करने के बाद विकास ने अपनी छोटी बहन को भी वहीं बुला लिया और उसे एक गर्ल्स हॉस्टल में शिफ्ट कर दिया ताकि वहाँ पर रहकर वो अपनी पढ़ाई पूरी कर सके। तभी उसे दिल्ली पुलिस के भर्ती के बारे में पता चलता है। उसे आशा की एक किरण नजर आती है। वह बहुत उत्साहित हो जाता है। उसे ऐसा लगता है कि यह उसकी ज़िंदगी और परिस्थितियों को बदल सकती है। वह विश्वास के साथ फॉर्म भरता है और तैयारी में लग जाता है, लेकिन वह अपने काम के चलते अपनी तैयारी को पर्याप्त समय नहीं दे पा रहा था। ऐसे में वो मॉल की नौकरी को छोड़कर रात में गार्ड की नौकरी करना शुरू कर देता है।
उधर घर में पिता अपनी रोजी रोटी चलाने के लिए गार्ड का काम कर रहे थे, तो उधर उनके बेटे ने गार्ड का काम करना शुरू कर दिया। अब विकास रात में गार्ड की ड्यूटी के साथ दिन में पढ़ाई करता था। उसे पता था भाई की असमय मृत्यु से परिवार पर जो संकट आया है उससे निकलने के लिए पूरे दिलो जान से तैयारी करनी होगी। कुछ महीनों बाद दरोगा का एग्ज़ाम हुआ और विकास ने रिटन एग्ज़ाम क्लियर कर लिया। उसकी मेहनत रंग ले आई थी। अब अगला पड़ाव 10 किलोमीटर की दौड़ पूरी करना था। अब वह रोज़ शाम को 5 से 6 बजे तक अपनी दौड़ की प्रैक्टिस करता। उसके बाद रात को 8 से सुबह 6 बजे तक गार्ड की ड्यूटी करता। अब वह समय आ गया था जब विकास को दरोगा भर्ती के लिए 10 किलोमीटर की दौड़ में जीतकर भाई की ख्वाहिश को पूरा करके दिखाना था। विकास ने सीमित साधनों में भी सफलता प्राप्त करके दिखाई और अपने माता-पिता का सहारा बना। लेकिन आज उसकी आंखों में खुशी और गम दोनों आंसू थे। खुशी इस बात की थी कि भाई का सपना पूरा कर दिया और गम इस बात का था कि सफलता को देखने के लिए उसका भाई उसके साथ नहीं था। जब दरोगा का ज्वाइनिंग लेटर विकास के घर आया तो उसके माता-पिता रोने लगे। विकास की बहन की आंखों में भी खुशी के आंसू थे। विकास ने अपनी मेहनत से अपने परिवार की परिस्थितियों को बदल दिया था, लेकिन आज भी अपने भाई को याद करके रोता था। यह बात सच है कि पैसा सब कुछ कर सकता है, लेकिन कभी भी चले गए इंसान को वापस नहीं ला सकता। आशा करते हैं आपको ये सत्य कहानी अच्छी लगी होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।